JOAIT 817 की नियुक्ति की शर्तों पर और जो बाकी दो मामले हैं JOAIT के 903 और नौ पर। मैंने आपको तीन रोज पहले बताया था कि विधानसभा में फ़ाइल मंगवाई गई थी एक कॉमन फॉर्मेट को लेकर, जो JOA 817 जो 1841 के आसपास प्रत्याशी अभ्यर्थी हैं, जिनको नियुक्ति दी जानी है, उनको लेकर एक कॉमन फॉर्मेट सभी विभागों के लिए बन रहा है। उस कॉमन कॉमन फॉर्मेट को सेक्रेटरी पर्सनल ने आज नोटिफाई कर दिया है। और इस नोटिफिकेशन में ये कहा गया है कि यूनिफॉर्म पैटर्न बनाए पैटर्न बनाया जा रहा है। सभी जो एचओडीज हैं या हेड ऑफ़ जो सेक्रेटरीज हैं, वो इस पैटर्न के अनुसार ही नियुक्ति दें। अब इस नियुक्ति में नई शर्तें क्या लगी हैं? दो बिल्कुल नई शर्तें जो मुझे अभी दिख रही हैं, वो तो हैं ही। पहली ये है कि पहली बार ज्वाइनिंग के लिए शेड्यूल डेट दी गई है। मतलब ये कि आपको अगर ज्वाइनिंग ऑर्डर मिल भी गया, मान लीजिए नियुक्ति हो गई आपकी इसी तारीख को हो, इसी महीने 15 सितंबर को मान लीजिए आपकी नियुक्ति हो गई, लेकिन आपके अपॉइंटमेंट ऑर्डर में ही डेट दी हुई होगी। मतलब 15 सितंबर के ऑर्डर में आपको 15 अक्टूबर की भी डेट दी जा सकती है और जिस डेट को आपको दी होगी आपको उसी को ज्वाइन करना होगा। ऐसा नहीं है कि स्टेशन आपको मिल गया और ज्वाइनिंग एकदम हो जाए, क्योंकि इसमें लिखा है कि subject to the condition that the joining shall be considered on or after such date up to including joining time ये डेट का कॉलम है। दूसरा ये है कि ये अपॉइंटी प्योरली टेम्परेरी बेसिस पर है और जो बाकी चीज़ें लगभग सेम है जो पहले कॉन्ट्रैक्ट में होता था, एक चीज़ इसमें नई बीच में एक और दिख रही है और ये है कि अगर बीच में कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉय ट्रांसफ़र हो जाता है कॉन्ट्रैक्ट पीरियड के दौरान तो नई जगह उसको फ्रेश अपॉइंटी माना जाएगा मतलब फिर से कॉन्ट्रैक्ट के दो साल वहाँ लगाने होंगे। एक नई शर्त यह है कि the services of incumbents appointed on contract basis will be regularized regularized once in a year as per provision of instruction issued by Department of Personnel on dated 2 दिसंबर 2023 मतलब जो अभी कॉन्ट्रैक्ट वाले लोग डिमांड कर रहे हैं कि उनको अभी रेगुलर करने का ऑप्शन दे दिया जाए, उनको भी इसमें संकेत है कि एक साल में एक बार ही रेगुलराइजेशन होगी। तो ये तीन शर्तें नई हैं JOAIT 817 के अपॉइंटमेंट में। अब सबको एक साथ मिलेगी या फिर ब्रेक ब्रेक में मिलेगी, वो तो जब अपॉइंटमेंट ऑर्डर आएगा तभी इसमें पता चलेगा कि किस फॉर्मेट को सरकार इसमें अपनाती है। अब बात करते हैं JOAIT तीन नौ सौ तीन और नौ सौ उनतालीस की, कि उनका रिजल्ट कब आएगा। अब दो तरह की अपडेट हमारे सामने है। पहली बात यह कि इसमें जो rajay chayan aayog जिसको इनका रिजल्ट घोषित करने को लेकर कहा गया है, नौ सौ उनतालीस में 82 पोस्टें हैं, नौ सौ तीन में 82 पोस्टें हैं, नौ सौ उनतालीस में दो सौ पचानवे पोस्ट हैं, लेकिन इनमें कुछ में पेपर लीक का मामला भी है।
वो टोटल पोस्ट कितनी बनती है और उनको होल्ड करना है या रिजल्ट घोषित करना है, इसको लेकर राज्य चयन आयोग ने एक चिट्ठी कार्मिक विभाग को लिख के वापस भेजी थी और कार्मिक विभाग को कहा था कि आप विजिलेंस से इस मैटर को टेकअप करें, विजिलेंस से रिप्लाई लेकर हमें कन्वे करें ताकि हम रिजल्ट को घोषित कर सकें। राज्य चयन आयोग कह रहा है कि 903 का रिजल्ट लगभग बन गया है, जबकि नौ सौ उनतालीस में अभी थोड़ा सा काम करने को बाकी है हफ्ते दस दिन का। नौ सौ उनतालीस में डिपार्टमेंट्स एलोकेशन भी अभी नहीं हुई है कि ये दो सौ पचानवे पद कैसे कैसे डिपार्टमेंट्स में बांटे जाएंगे, जबकि 903 में एलोकेशन कंप्लीट है, बाकी सारी चीजें कंप्लीट है। इस सब के बावजूद अभी भी पर्सनल डिपार्टमेंट से राज्य चयन आयोग को चिट्ठी नहीं गई है और जो यहां मामला पर्सनल और विजिलेंस के बीच में घुमा हुआ है। अब इसमें ट्विस्ट क्या है वो समझने की जरूरत है। जो अभ्यर्थी हैं वो विजिलेंस में भी जा रहे हैं, पर्सनल में भी जा रहे हैं। विजिलेंस वाले कह रहे हैं हमने फाइल भेज दी, कार्मिक वाले कह रहे हैं हमें फाइल मिली नहीं, और दोनों उसी तरह से आपस में घूम रहे हैं। लेकिन इसमें दिक्कत यह है कि जो 903 और नौ सौ उनतालीस है ये भी विजिलेंस के पास है, और जो बाकी पा-, पांच पोस्ट कोड हैं जिनमें चार में एफआईआर है और पांचवें में इन्वेस्टिगेशन है, जो कैबिनेट सब कमेटी के पास है वो भी विजिलेंस के पास है। तो विजिलेंस रिप्लाई अगर एक में देगी, मान लीजिए 903 में देती है, तो वही रिप्लाई फिर 980 या फिर सेक्रेटरीट क्लर्क में भी इंप्लाई हो जाएगा। और इसीलिए जो कैबिनेट सब कमेटी है वो भी विजिलेंस के ही रिप्लाई का इंतजार कर रही है। तो ऐसे में अगर रिप्लाई किसी भी एक चीज में आया तो वो फिर सब पे इंप्लाई होगा। लेकिन डिफरेंस क्या है? डिफरेंस ये है कि 903, नौ सौ उनतालीस और 817 ये तीनों विजिल, तीनों जो हैं कैबिनेट सब कमेटी के पास नहीं थे, क्योंकि जब ये कैबिनेट सब कमेटी को भेजे गए तो ये उस वक्त विजिलेंस के प्रीव्यू में उस वक्त नहीं थे, बाकी जो थे ऑलरेडी विजिलेंस इसके प्रूव में थे। तो उसके कारण मतलब इसमें डिफरेंस ही सिर्फ इतना है कि जो वहां कैबिनेट सब कमेटी के पास नहीं दिए गए थे उन्हीं में कैबिनेट सब कमेटी ने जो है वो रिजल्ट घोषित करने को लेकर सिफारिश की है। बाकियों के लिए विजिलेंस के जवाब का इंतजार है कैबिनेट सब कमेटी को भी, और अब राज्य चयन आयोग में इन दो पोस्ट कोड को लेकर भी। तो ये डिफरेंस दोनों में यही है। अब अगली बात करते हैं, और अगली जो बात है वो है बात पुलिस भर्ती पर ब्रेकिंग को लेकर। देखिए, पुलिस भर्ती को लेकर एक तो बात आपको मैंने बताई कि आज मुख्यमंत्री ने इस भर्ती को जल्दी करने को लेकर विधानसभा के अंदर कहा, जिनको ट्रेनिंग स्पेशली दी जाएगी इस तरह की शराब की तस्करी को रोकने के लिए। लेकिन पुलिस मुख्यालय ने भी राज्य सरकार से क्लैरिटी होने के बाद जो लोक सेवा आयोग को यह मामला भेज दिया है। लेकिन इसमें ट्विस्ट ये है कि लोक सेवा आयोग के जो चेयरमैन हैं वो गए हैं, उनकी वो छुट्टी पर हैं, वो अगले 16 तारीख तक आएंगे, वो विदेश में हैं और अभी चार्ज जो है वो दिया गया है किसी और मेंबर को।
लेकिन पुलिस भर्ती को लेकर जो फ़ाइल है, वो दोबारा से फुल कमीशन में लगाई जा सकती है। और उसकी वजह यह है कि जो कुछ एक बीच में डेवलपमेंट हुई है कि कैबिनेट ने लोक सेवा आयोग की कोई पोस्ट काट दी है, जो वहाँ एक प्रमोशन चैनल को लेकर ज़रूरी थी। इसकी वजह से कुछ चीज़ें थोड़ी सी जो हैं आपस में जिसको बोलते हैं बैलेंस बिगड़ बिगड़ने जैसी हुई हैं। तो इसमें क्या होता है उसको लेकर थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा। लेकिन हम उम्मीद कर रहे हैं कि पुलिस भर्ती की प्रक्रिया अब जितना ऑलरेडी बहुत डिले हो चुका है तो ये जल्दी शुरू हो जाएगी ताकि युवाओं को जो इंतज़ार कर रहे हैं इस भर्ती का, उनको फिर से जो एक बार तो एक्सटेंशन एज में भी मिल गई, दोबारा एक्सटेंशन की नौबत ना आए। अब।